सो हेलो एवरिवन आज हम इस वीडियो में OMAX चेयर के quarter 4 के विजल्ट के बारे में बात करेंगे तो आप देख लेजे इस चेयर को कि आपको इसको बाई करना है, होल्ड करना है या सेल करना है आगे हम इस चेयर के यहाँ पर बात करते हैं टोटल इंकम की तो जो शेयर की टोटल इंकम है यहाँ पर yearly base में वो 172 थी और जो बढ़कर अब 298 हो गई है यानि कि इस शेयर के यहाँ पर टोटल इंकम में यहाँ इंक्रीसमेंट हुआ है अब बात कर लेते हैं हम इस शेयर के यहाँ पर टोटल कॉम्प्रिहेंसिव इंकम की तो यहाँ पर जो शेयर की कॉम्प्रिहेंसिव इंकम है वो 34.66 से यहाँ पर 103.81 हो गई है तो यानि कि जो कॉम्प्रिहेंसिव इंकम भी है वो भी यहाँ पर बढ़ी है और बाकी इस शेयर के अर्निंग पर शेयर की बात कर लेते हैं तो वो 2.15 पैसे थी जो बढ़कर आप 5.77 पैसे हो गई है तो quarterly basis में इस share की results जो है यहाँ पे काफी बढ़िया आए है तो अगर इस share को आप यहाँ पे hold करने की सोच रहे हैं तो आप इस share को यहाँ पे अपने own risk में long term की perspective से भी hold कर सकते हैं